Hello friends, welcome back to our YouTube channel Abhi pharmacy. तो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि Pharmacy practice के टॉप 15 क्वेश्चन को हम लोग देखेंगे, जो कि यूनिट 1 से लेके यूनिट 5 तक होने वाले हैं। इन सारे यूनिट्स हमने जितने भी लॉन्ग क्वेश्चन बनते हैं जो कि प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं 3 से 4 साल में, उसके बेसिस पर हमने टॉप 15 क्वेश्चन को सेलेक्ट किया है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग उसी के बारे में बात करेंगे कि वो कौन से 15 क्वेश्चन हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग यूनिट 1 में देखते हैं। तो इसमें जो फर्स्ट क्वेश्चन बनता है, discuss the various type of classification of hospital, explain the organisation structure of hospital, highlighting its staff requirement. तो इस क्वेश्चन में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। इसमें हॉस्पिटल का क्लासिफिकेशन पूछा है और उसके ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर्स के बारे में पूछा हॉस्पिटल्स के, और जो स्टाफ का रिक्वायरमेंट होता है उसके बारे में। ये क्वेश्चन ज़्यादातर 10 मार्क्स में पूछा जाता है, जो कि यूनिट 1 से मोस्ट ऑफ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसके बाद जो इसमें दूसरा क्वेश्चन बनता है, explain hospital pharmacy, enumerate the layout and staff requirement of hospital pharmacy. इस क्वेश्चन में आपको हॉस्पिटल Pharmacy के बारे में बताना है, उसके लेआउट्स के बारे में बताना है और उसका स्टाफ के जो रिक्वायरमेंट्स होती है उसके बारे में बताना है। तो ये क्वेश्चन ज़्यादातर 7 मार्क्स या फिर 10 मार्क्स में भी पूछा जाता है। अगर आप ये, अ, 15 क्वेश्चंस को तैयार कर लेते हो तो मैं ब-, गारंटी ले सकता हूँ कि आपके जितने भी, अ, 1 यूनिट से लेके 5 यूनिट तक जितने भी क्वेश्चन होते हैं वो सारे तैयार हो जाएंगे। और इनके साथ ही आपके जो शॉर्ट क्वेश्चन बनते हैं वो भी मोस्ट ऑफ द जो क्वेश्चन है वो आप इसी लॉन्ग आंसर से प्रिपेयर कर सकते हो। तो अगर आप इतने क्वेश्चन प्रिपेयर कर लेते हो तो मैं गारंटी ले सकता हूँ कि आप अच्छे मार्क्स स्कोर तो करोगे ही इस सब्जेक्ट में। तो उसी के साथ हम लोग अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, classify ADR and define various type of ADR with suitable example. तो क्वेश्चन नंबर थर्ड में आपको एडवर्स ड्रग रिएक्शन का क्लासिफिकेशन बताना है और उसको डिफाइन भी करना है एग्जाम्पल्स के साथ में। तो ये यूनिट 1 से जो टॉप 3 क्वेश्चन बनते हैं उसके बारे में हमने डिस्कस कर लिया। अब हम लोग यूनिट 2 से देखेंगे कि कौन-कौन से क्वेश्चन है जो मोस्ट ऑफ द इम्पोर्टेंट है। तो इसमें जो फर्स्ट क्वेश्चन बनता है, suggest the various factors to be considered for the therapeutic drug monitoring, highlight the current scenario in India with respect to therapeutic drug monitoring. तो जो थेराप्यूटिक ड्रग मॉनिटरिंग टॉपिक है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसी से रिलेटेड ये क्वेश्चन पूछा गया है कि इसके वेरियस फैक्टर बताइए जो कि कंसीडर किए जाते हैं थेराप्यूटिक ड्रग मॉनिटरिंग के टाइम पे, और इसका करंट सिनेरियो यानी इंडिया में इस टाइम इसका क्या चल रहा है इससे रिलेटेड उसके बारे में आपको बताना है। उसके बाद जो इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है यूनिट नंबर सेकेंड से, वो है discuss various type of drug distribution system in hospital for in patient and out patient. ये तो question most of the most important है क्योंकि ये हर साल पूछा ही जाता है।
तो इसमें आपको बेसिकली क्या बताना है कि जो ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम होता है हॉस्पिटल में वो कितने टाइप का होता है, इन पेशेंट और आउट पेशेंट के लिए किस तरीके से जो ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है उसके बारे में आपको इस क्वेश्चन में बताना है। उसके बाद जो इस यूनिट से जो आखिरी क्वेश्चन बनता है, write a note on material management of community pharmacy. तो इस क्वेश्चन में आपको बताना है कि किस तरीके से जो मटेरियल्स का मैनेजमेंट किया जाता है हमारे कम्युनिटी फार्मेसी में। तो ये तीन क्वेश्चन बनते हैं हमारी यूनिट सेकंड से। उसके बाद अब बात करेंगे यूनिट नंबर थर्ड के बारे में कि इससे कौन-कौन से क्वेश्चन बनते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसमें जो फर्स्ट क्वेश्चन है, enumerate the various steps involve in patient counselling, justify the role of pharmacist as a patient counsellor. तो इसमें बताना है कि जो पेशेंट काउंसलिंग होती है उसमें कौन-कौन से जो स्टेप होते हैं वो हमारे इन्वॉल्व होते हैं और इसमें जो हमारा फार्मासिस्ट का क्या रोल होता है उसके बारे में आपको बताना है। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है पेशेंट काउंसलिंग जो टॉपिक है, तो आप ये क्वेश्चन जरूर से एक बार देख लेना। उसके बाद इसमें अगला क्वेश्चन है, explain the organisation, function and policy of pharmacy and therapeutic community. जो हमारी थेरेपेटिक कम्युनिटी होती है उसके ऑर्गेनाइजेशन और उसके फंक्शन और उसकी पॉलिसीज़ के बारे में बताना है आपको इस क्वेश्चन में। तो ये क्वेश्चन नंबर एट है जो कि यूनिट हमारी थर्ड से है। उसके बाद यूनिट थर्ड से जो आखिरी क्वेश्चन बनता है, write the role of pharmacist in education and training programme in the hospital and also explain the internal and external training programme in hospital. तो बेसिकली इस क्वेश्चन में क्या बताना है, जो हमारे हॉस्पिटल्स में ट्रेनिंग प्रोग्राम होते हैं उसमें जो फार्मासिस्ट का क्या रोल होता है उसके बारे में बताना है, या फिर जो ट्रेनिंग प्रोग्राम इंटरनल या हमारे हॉस्पिटल में होता है या फिर आउटसाइड हॉस्पिटल में होते हैं उसके बारे में आपको इस क्वेश्चन में बताना है। तो ये हमारे यहाँ पे तीन यूनिट से जो टॉप नाइन क्वेश्चन बनते थे वो हमने डिस्कस कर लिए हैं। और यहाँ हम लोग अब बात करेंगे अपने यूनिट नंबर फोर के बारे में। तो यूनिट नंबर फोर से जो हमारा पहला क्वेश्चन बनता है, define budget and what are the steps involve in preparing a budget, explain briefly. तो बेसिकली इसमें आपको बजट की डेफिनेशन बतानी है कि बजट्स क्या होते हैं और कौन-कौन से स्टेप इन्वॉल्व होते हैं जिसकी मदद से हम लोग बजट को प्रिपेयर करते हैं, उसी के बारे में आपको ब्रीफली एक्सप्लेन करना है। उसके बाद जो फोर्थ यूनिट से हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड बनता है, write a short note on drug therapy monitoring. तो इस क्वेश्चन में आपको ड्रग थेरेपी मॉनिटरिंग के बारे में बताना है। ये यूनिट नंबर फोर का क्वेश्चन है, आप कंफ्यूज मत होना कि कहीं ये यूनिट नंबर सेकंड का क्वेश्चन तो नहीं है जो कि थेरेपेटिक ड्रग मॉनिटरिंग था। उसके बाद जो इसमें आखिरी क्वेश्चन बनता है यूनिट नंबर फोर से, वो है define and classify over the counter medicine, discuss about the Indian scenario for OTC medicine. यानी बेसिकली आपको ओटीसी मेडिसिन क्या होती है उसके बारे में बताना है, उसके क्लासिफिकेशंस के बताने, उसके बारे में बताना है कि ओटीसी मेडिसिन कितने तरह की होती हैं उनके बारे में बताना। काफ़ी ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन है, अगर आप इसको बेसिकली एक बार पढ़ लेते हो तो ये क्वेश्चन आप इजीली लिख सकते हो। उसके साथ आपको बताना है कि इंडिया में इसका करंट सिनेरियो क्या चल रहा है ओटीसी मेडिसिन के बारे में। उसके बाद यहाँ से अब हमारी आखिरी यूनिट स्टार्ट होती है, यूनिट नंबर फाइव। तो इसमें जो फर्स्ट क्वेश्चन बनता है, explain the principle involve in the method of inventory control ABC, VED and EOQ। तो इसमें बेसिकली बताना है कि वो कौन-कौन से प्रिंसिपल इन्वॉल्व होते हैं, जो हमारे ये तीन तरीके के जो इन्वेंट्री कंट्रोल मेथड होते हैं उसमें कौन से प्रिंसिपल इन्वॉल्व होते हैं, उसी के बारे में आपको इस क्वेश्चन में लिखना है। उसके बाद जो इसमें जो आखिरी सॉरी सेकंड क्वेश्चन जो बनता है हमारी यूनिट फिफ्थ से, वो क्या है, नरेट द प्रिंसिपल प्रोसीजर। यहाँ पे आप देख सकते हो, narrate the principle procedure to be followed from purchase order, procurement and stocking, explain economic order quantity. तो इसमें आपको उनके प्रिंसिपल बताने हैं, जैसे हमने कोई भी प्रोडक्ट या फिर कोई मेडिकल ड्रग्स या मेडिसिन ऑर्डर की, उसके परचेस ऑर्डर्स के बारे में बताना है, प्रोक्योरमेंट के बारे में बताना है, स्टॉकिंग के बारे में बताना है, और साथ ही साथ जो हमारा ई ओ क्यू एक इन्वेंट्री कंट्रोल मेथड होता है उसके बारे में भी आपको एक्सप्लेन करना है इस क्वेश्चन में। उसके बाद जो हमारा आखिरी क्वेश्चन है आज का, जो टॉप मोस्ट फिफ्टीन क्वेश्चन का आखिरी क्वेश्चन है, जो कि यूनिट नंबर फिफ्थ से है, write the different clinical laboratory test for blood. यानी इस क्वेश्चन में आपको ब्लड का जो टेस्ट किया जाता है उसके बारे में बताना है, किस तरीके से क्या-क्या चीज़ें देखी जाती हैं हमारे ब्लड में, जो भी हम लोग टेस्ट कभी कराते हैं, जैसे सीबीसी हमने कराई तो उसमें क्या-क्या देखा जाता है उसके बारे में, तो उसको आपको इसके बारे में लिखना है ब्लड का। ऐसे ही यूरिन का भी होता है, तो ब्लड का काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, जो कि प्रीवियस ईयर में पूछा भी गया। तो ये आज के थे टॉप फिफ्टीन क्वेश्चन जो कि Pharmacy Practice के थे। अगर आप ये टॉप फिफ्टीन क्वेश्चन ही प्रिपेयर कर लेते हो तो आप ईजिली एग्जाम में अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकते हो। तो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और ऐसे ही वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।